हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो फ्रेंड्स, आज देखिए मैं Laddu gopal के लिए dress लेकर आई हूँ और ये देखिए हमने dress बनाकर laddu gopal को पहना दी है। तो फ्रेंड्स, हम दो कलर की वूल से आज बनाएँगे dress और ये सात नंबर के कान्हा जी के लिए मैं बना रही हूँ। ये मैं ब्लैक कलर और ये मैंने फिरोजी कलर लिया हुआ है। दोनों को मिक्स कर कर मैं dress बनाऊँगी और ये बहुत ही सुंदर dress हमारी बनकर देखिए तैयार हो गई है। तो इसमें पहले हम फंदे डाल लेते हैं। सत्रह फंदे मैं डालूँगी सिलाई में, हम सत्रह फंदे डाल लेते हैं, ऐसे नॉट लगाएँगे और सत्रह फंदे हम डाल लेंगे। देखिए ऐसे फंदा लपेटेंगे और फिर ये वाला फंदा लपेट कर ये वाला फंदा इसके ऊपर से ऐसे गिरा देंगे। तो ऐसे ही फंदे हमारे डलते चले जाते हैं और इसे बिगनर्स भी बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। बहुत ही आसान dress है, बिल्कुल एक बार में समझ में आ जाएगी। अगर आप सिलाइयाँ चलाना जानते हैं तो ये dress बिल्कुल समझ में आ जाएगी। सिर्फ सीधा और उल्टा, उल्टे उल्टे का ही डिज़ाइन है, कोई इसमें कुछ भी नहीं है, कोई डिज़ाइन और एक्स्ट्रा डाला नहीं है। तो चलिए इस रो को पहले हम बना लेते हैं। ये जो एक्स्ट्रा फंदा है इसको इसी में लपेटते जाएँगे और पूरे फंदे को हम उल्टा उल्टा बनाकर तैयार कर लेते हैं। ये देखिए ये वाला फंदा हमने इसमें लपेटते हुए चले जाना है ताकि ये बाहर ना निकले और ये अलग सा लगता है, फिर इसलिए इसको लपेट देते हैं ना, तो इसी में ये बंद हो जाता है। तो चार पांच फंदे बनाने के बाद इसको लपेटने के बाद फिर इसको कट कर लेंगे, तब ये निकलेगा नहीं। चलिए इसको सारे फंदे हम उल्टे बना लेंगे। तो अब ये जो एक्स्ट्रा फंदा है इसको कट कर लेंगे और बाकी के सारे फंदे हमने उल्टे बना लेने हैं। और इसकी हम तीन सिलाइयाँ हम उल्टे उल्टे बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं, सीधी तरफ से भी और उल्टी तरफ से तीन सिलाइयाँ ये देखिए मैंने बना ली हैं और ये सत्रह फंदे हैं। तो इसका मेज़रमेंट भी मैं आपको दिखा देती हूँ। तो ये देखिए सभी साइज़ के मैंने laddu gopal के dress के लिए मैंने फंदे बताए हुए हैं और कितनी जालियाँ पड़ेंगी इसमें अब वो भी बताया हुआ है। आप जीरो साइज़ के देख लीजिए, एक साइज़ के देख लीजिए। मैं सात नंबर के कान्हा जी के लिए बना रही हूँ तो सत्रह फंदे मैंने नीचे डाल दिए थे। अब नौ जालियाँ हमने बनानी है और वो कैसे बनानी है ये देखिए मैं दिखाती हूँ कि ये देखिए जब सत्रह फंदे हैं तो आठ फंदे हम इस तरफ रखेंगे और आठ फंदे हमारे लास्ट में रहेंगे और जो बीच का एक फंदा है सत्रहवां फंदा, इस पर हमने जाली बनवा बनानी है। तो पहले हम आठ फंदे को बना लेंगे।
पहले आठ फंदे हम बना लेंगे। देखिए दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात और ये आठ। आठ फंदे देखिए हमने बना लिए। अब इस फंदे पर हमने जाली डालनी है और जाली को कैसे डालेंगे वो देखिए, फंदे को अपनी ओर ही रहने देंगे और जाली डालते हुए इस फंदे को सीधा बना लेंगे। इसको सीधा बना लेंगे तो देखिए हमारा जाली पड़ जाती है। फिर फंदे को फिर से आगे करेंगे और ये वाला फंदा हम सीधा बना लेंगे। तो ये देखिए दो जालियाँ पड़ गई है एक फंदे के दोनों साइड में और ये सारे फंदे बाकी के हमने उल्टे बना लेने हैं। तो यानी कि आठ फंदे हमारे इस तरफ़ रहेंगे उल्टे और आठ फंदे लास्ट में हमारे उल्टे रहेंगे और बीच में हमारी जाली बनती चली जाएगी। और ये उल्टी रो हमने पूरी उल्टी उल्टी बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। ये देखिए उल्टी रो मैंने बना ली है। उल्टी रो बना लेते हैं, पूरी उल्टी उल्टी बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। उल्टी में कोई भी डिज़ाइन नहीं पड़ेगा, सिर्फ उल्टा उल्टा ही बनाना है। तो इसको देखिए मैंने बना लिया है। फिर से सीधी साइड में फिर से हमने जाली डालनी है और जो जाली वाले फंदे थे उनको भी हमने उल्टा ही बनाना है। ये देखिए अब अब देखिए पहले हमने आठ सिलाइयाँ, आठ फंदे थे जो वो उल्टे बनाए थे। अब हमने नौ फंदे उल्टे बनाए हैं, बनाएँगे क्योंकि जो जाली से फंदा बढ़ गया है उसको भी इसमें हम बनाते चले जाएँगे क्योंकि इसमें हमारे फंदे बढ़ रहे हैं। तो ये देखिए नौ फंदे मैंने बना लिए हैं। फिर से जाली डालेंगे सेम जैसे हमने पहले डाली थी। फंदे को अपनी ओर रहने देंगे, इस फंदे को उठाकर सीधा बना लेंगे और फिर अब फंदे को अपनी ओर करके फिर इस फंदे को सीधा बना लेंगे। और बाकी के लास्ट के फंदे हमारे नौ फंदे हैं, इनको हमने उल्टा उल्टा बनाकर कंप्लीट कर लेना है।
तो ये देखिए सारे बाकी के फंदे हमने उल्टे उल्टे बना लिए और ये रॉन्ग साइड का हमने सारे फंदे उल्टे उल्टे बनाकर कंप्लीट कर लेना है। तो ये देखिए मैंने बना लिया है। अब ये देखिए हमने दस फंदे हमने उल्टे बनाने हैं। पहले हमने आठ बनाए, फिर नौ, फिर अब दस फंदे हम उल्टे बनाएँगे। देखिए चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ, दस। अब फिर से ये जाली हम डालते जाएँगे। ये देखिए ऐसे जाली डालनी है, फिर फंदे को अपनी ओर करके फिर से जाली डाल देनी है। और लास्ट में ये दस फंदे हमने फिर से उल्टे बना लेने हैं।
और रॉन्ग साइड जो है वो उल्टी उल्टी बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। तो ये देखिए, हमारी तीन जालियाँ पड़ गई हैं, एक, दो, तीन। तीन जालियाँ पड़ गई हैं, ऐसे ही हमने छः जालियाँ और बनानी है, यानी कि नौ जालियाँ हमने बनानी है। ये देखिए मेज़रमेंट, इसमें हमने देखिए सत्रह फंदे लिए थे तो नौ नौ हमने जाली बनानी है। तो हमने तीन जालियाँ बना ली है, अभी हमने छः जालियाँ और बनानी है। और देखिए ये ज़ीरो साइज़ के हम बनाएँगे तो पाँच हमने फंदे लिए थे और तीन जाली बनानी है। ऐसे ही सभी साइज़ के लिए है, एक साइज़ के लिए देखिए पाँच फंदे लेंगे, तीन जालियाँ बनाएँगे। दो साइज़ के लिए सात फंदे लेंगे, चार जालियाँ बनाएँगे। और ये सारे साइज़ के मैंने बताया हुआ है तो हमारे सत, सात नंबर के लिए बना रहे हैं तो सत्रह फंदे लिए, नौ जालियाँ हमने बनानी है। तो तब तक हम बना लेते हैं जब तक नौ जालियाँ बन जाएगी। देखिए ये मैंने नौ जालियाँ बना ली है। अब यहाँ पर हमने क्या करना है कि हमने बाजू की घटाई करनी है। तो ये देखिए पूरे नौ जालियाँ हमने बना ली है। और यहाँ पर हमने देखिए मेज़रमेंट में देखिए कि ये हमने आ, सात नंबर के लिए बना रहे हैं तो ये देखिए नौ नौ फंदे हमने ये आगे छोड़ने हैं और नौ फंदे ऐसे ही हमने लास्ट में छोड़ने हैं और जो बीच के फंदे सत्रह रहेंगे उसको हमने घटा देना है। ऐसे ही हम किसी भी साइज़ का भी देख लेते हैं। देखिए नौ फंदे हमने बीच के सत्रह फंदे घटा देने हैं, नौ फंदे हमने देखिए पहले बना लेते हैं। आप कोई सी भी साइज़ का बनाएँगे ना तो उसमें हर सभी साइज़ का लिखा हुआ है। नौ फंदे आगे और नौ फंदे पीछे छोड़ के बीच के सत्रह फंदे होंगे वो हमने घटाने हैं सिर्फ। और सभी साइज़ का जैसा मेज़रमेंट लिखा हुआ है सेम वैसा ही हमने
फंदे बनाने हैं और वैसे ही घटाना है। जैसे हम नौ नंबर का घटाएँगे तो इक्कीस फंदे देखिए हमने लिए हैं और ग्यारह हमने जालियाँ डाली हैं तो ग्यारह फंदे हमने यहाँ बनाने हैं और इक्कीस की घटाई करनी है, फिर ग्यारह फंदे लास्ट में बनाने हैं। ऐसे ही हमने सात नंबर के लिए बनाना है। तो चलिए नौ फंदे हम बना लेते हैं पहले। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। अब हमने देखिए नौ फंदे बना लिए। अब दो का एक करेंगे, ऐसे दो का एक करेंगे, ये फंदा घटा दिया। फिर से ये वाला फंदा लेंगे इस फंदे में और ये फिर से दो का एक कर देंगे। ऐसे ये फंदे कम होते चले जाएँगे, दो का एक, दो का एक करते चले जाएँगे ना तो हमारे सत्रह फंदे ऐसे ही कम होते चले जाएँगे। तो ये देखिए दो का एक कर दिया, फिर से ये देखिए दो फंदों का एक कर दिया, दो फंदों को ऐसे लेंगे सिलाई पे और दो का एक कर देंगे। और ये सब सारे फंदे हमने जो बीच में जालियाँ वहाँ डाली थी सारे फंदे हमने ऐसे ही घटाने हैं। सत्रह फंदे हमने कम कर लेने हैं ऐसे ही।
और लास्ट में हमारे नौ फंदे रह जाएँगे। देखिए दो का एक, दो का एक ऐसे ही करते चले जाना है, ऐसे ही फंदे हमारे घट जाएँगे और ये हमारी बाजू की कटिंग हो जाएगी। तो ये देखिए आठ फंदे बाकी बचे हुए हैं और इस फंदे को काउंट करके नौ फंदे और रह जाएँगे। तो अब ये बाकी के सारे फंदे हमने बना लेते हैं। लास्ट में हमारे देखिए नौ फंदे हैं। तो अभी ये देखिए अब यहाँ पर हमारे अठारह फंदे हैं ये। सिलाई में हमने अठारह फंदे बचे हुए हैं। तो इसको हमने ये रॉन्ग साइड में पूरा उल्टा उल्टा बनाकर कंप्लीट कर लेना है। और ये देखिए, ये नौ फंदे बना लिए। अब इसको भी हमने ऐसे ही उल्टा ही बना लेना है। और ये देखिए बाजू की कटिंग आ गई है, शेप आ गई है। तो ये देखिए उल्टा बना लिया है। अब जैसे हमने देखिए पहले हमने सत्रह फंदे लिए थे और तीन सिलाइयाँ बनाई थी पहले, तीन सिलाइयाँ बनाई थी ना, सेम ऐसे ही हमने तीन सिलाइयाँ यहाँ अभी बना लेनी है। ये देखिए एक सिलाई हमने बना ली, ये दूसरी सिलाई है हमारी। तीन सिलाइयाँ बनाने के बाद हमने ब्लैक कलर की वूल डालनी है और फिर अब फंदों को हम बढ़ाना स्टार्ट करेंगे। जैसे हमने तीन सिलाइयाँ पहले डाली थी, अब हम तीन सिलाइयाँ डाल के फिर ये देखिए हमने ब्लैक कलर की वूल इसमें डाल दिए, तीन सिलाइयाँ बना ली और ब्लैक कलर की वूल इसमें हमने ये देखिए उससे बुनेंगे और ये जो धागा है इसी में फोल्ड करते हुए चले जाएँगे। और सारे फंदे हमने उल्टे बना लेने हैं। हम पीछे साइड से हम जब किसी धागे को हमने इसमें या ऊन को हमने इसमें लगाना है तो हमने उल्टी तरफ़ से ही इसमें अटैच करना है ताकि वो उल्टी साइड में ही रहे, क्योंकि उल्टी साइड में फिर जैसे हम वूल को डालते हैं ना तो वो लाइन सी बन जाती है। तो हम उल्टी तरफ़ से ही हमने ऊन को दूसरे ऊन को लगाना है। तो ये देखिए सारे फंदे मैंने उल्टे बना लिए हैं। अब ये सीधी साइड आ गया। अब सीधी साइड में हमने ये क्या करना है कि हमने फंदों को बढ़ाना है। तो देखिए कैसे बढ़ाएँगे। पहला फंदा हमने सीधा बनाना है, फिर फंदे को अपनी ओर करना है, जाली डालेंगे और इस फंदे को सीधा बना लेंगे। ये देखिए जाली पड़ गई। अब सभी फंदों में हमने ऐसे ही जाली डालनी है। फंदे को अपनी ओर करेंगे, एक फंदा सीधा, फंदे को अपनी ओर एक फंदा ऐसे सीधा, फिर फंदे को अपनी ओर एक फंदा सीधा, फंदे को अपनी ओर एक फंदा सीधा। देखिए सभी फंदों में हमने ये जालियाँ डाल दी है। ये देखिए ऐसे ही हमारे सारे फंदे बढ़ते हुए चले जाएँगे। ये देखिए
अभी लास्ट वाला फंदा हमने सीधा बना लेना है सिर्फ़। और उल्टी रो हमने पूरी उल्टी बना लेनी है। जो जाली वाले फंदे हैं, वो भी हमने सारे उल्टे उल्टे बनाकर कंप्लीट कर लेने हैं। अब ये देखिए मैंने फ्रोजी वाला ऊन इसमें डाल दिया है। दो सिलाइयाँ हम ब्लैक की, दो फ्रोजी की हम बनाएँगे। अब ये देखिए सीधी तरफ़ से, सीधी तरफ़ से पहला फंदा सीधा बना लेंगे, फिर जाली डालते हुए ऐसे सीधा बना लेंगे, फिर जाली डालते हुए सीधा बना लेंगे। ऐसे ही जैसे हमने पहली रो बनाई थी, सेम वैसे ही हमने जाली डालते हुए ऐसे बना लेना है। इससे हमारे फंदे बढ़ जाएँगे, क्योंकि ये घेर के लिए हमारे घेर बन रहा है तो ऐसे ही हमने फंदों को बढ़ाना है। ये देखिए, सभी फंदों में हमने ऐसे ही जाली डालते हुए बनाते चले जाना है। और लास्ट वाला फंदा, एक फंदा सीधा बना लेंगे बस। तो ये देखिए, मैंने पूरा बना लिया और पीछे की मैंने रॉन्ग साइड की ब्लैक कलर से बना ली थी, उल्टा उल्टा बनाकर कंप्लीट कर लिया। अब हम सीधी तरफ़ से आ गए हैं। अब हमने फंदा नहीं बढ़ाना है, अब हमने सिर्फ़ उल्टा उल्टा बनाना है। हमारे जितने फंदे बढ़ने थे बढ़ गए हैं। अब हमने उल्टा उल्टा पूरी रो कंप्लीट कर लेनी है। दो सिलाइयाँ हमने काले कलर की और दो सिलाइयाँ हमने फिरोजी कलर की बनानी है। तो देखिए सत्रह हमने फंदे लिए थे तो सत्रह सिलाइयाँ बनानी है हमने। ये सत्रह सिलाइयाँ उल्टी उल्टी बनाकर हम कंप्लीट कर लेंगे। सिर्फ़ उल्टा उल्टा ही बनाना है। तो देखिए फ्रेंड्स, सत्रह सिलाइयाँ मैंने बना ली हैं। ये देखिए। तो देखिए सत्रह सिलाइयाँ बनाने के बाद ये हमारी घेर ऐसा बन गया है। और जितने फंदे देखिए हमने पहले डाले थे सत्रह, वैसे उतने ही हमने ये डाले हैं। तो ये देखिए एक एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ आठ और एक काले कलर का ये हमने बुन दिया है, ये सत्रह। सत्रह सिलाइयाँ बनाने के बाद अब हमने देखिए फिर से फंदों को बढ़ाना है। जो लास्ट में हमने वो जो हमारा फ्रिल सी बनती है, अब हमारे को ऐसे ही बढ़ाना। देखिए ये एक फंदा सीधा बनाकर फिर से जाली डालते हुए ये वाला फंदा सीधा बना लेंगे, फिर फंदा आगे करेंगे, फिर ये वाला फंदा सीधा बना लेंगे। ऐसे ही सभी फंदों में हमने जाली डाल देनी है। ये देखिए जाली पड़ रही है हमारी। ऐसे सभी फंदों हमने जाली डालते हुए चले जाना है। इससे हमारे फंदे भी बढ़ रहे हैं और फ्रिल से बहुत ही अच्छी फ्रिल बनकर तैयार हो जाएगी। तो इसमें सभी मैं बना लेती हूँ और उल्टी जो उल्टी सिलाई है वो पूरी उल्टी उल्टी बनाकर मैं आपको दिखाती हूँ फिर से।
तो ये देखिए ये देखिए मैंने एक साइड का मैंने ये बना लिया है, सेम वैसे ही बनाया है जैसे मैंने आपको ये बताया है, बिल्कुल सेम वैसे ही बनाना है। एक साइड ये दो पार्ट बनते हैं तो उनको एक साइड से हमने जोड़ना होता है। तो सेम ये मैंने बना कर तैयार कर लिया है। और ये देखिए मैंने बंद करना भी बताया हुआ है कैसे हम इसको बंद करेंगे। तो ऐसे ही इसको पहले हम बना लेते हैं, फिर उसके बाद रॉन्ग साइड से हम पूरा उल्टा उल्टा बनाकर फिर मैं आपको बंद करना दिखाती हूँ। तो ये देखिए मैंने सिलाई बना ली है उल्टी भी। अब उसके बाद हम देखिए कैसे बंद करेंगे। अब हमने देखिए फिरोजी कलर से इसको बंद करना है। ब्लैक कलर का फूल मैंने काट कर लिया है। फिरोजी धागा लगाएंगे और दो का एक करते हुए हमने सारे फंदे बंद कर लेने हैं। ये देखिए फिरोजी वूल लगा लेंगे इसमें और ये देखिए इसको बुन लेंगे। और जो ये एक्स्ट्रा वूल है इसी में हमने फोल्ड करते हुए चले जाना है। आप ऐसे भी दो का एक कर सकते हैं या आप एक फंदा ऐसे सीधा बनाएं और ये वाला पीछे वाला फंदा उठाकर ऐसे गिरा दें। तो ऐसे भी हमारे दो का एक, दो का एक होता चला जाएगा। जो भी आपको आसान लगे आप ऐसे बना सकते हैं। ये देखिए एक फंदा हम सीधा बनाएंगे और ये पीछे वाला फंदा उठाकर आगे गिरा देंगे। एक फंदा सीधा बनाएंगे, ये सीधा बनाकर ये पीछे वाला आगे वाले फंदे से गिरा देंगे और वो एक्स्ट्रा फंदा हम उसमें लपेटते हुए चले जाएंगे ताकि वो खुले ना, क्योंकि खुल जाएगा तो सारा हमारा जो हम बना रहे हैं स्वेटर वो खुल जाएगा। इसलिए इसको उसमें फोल्ड कर देंगे तो वो दिखाई भी नहीं देगा और बंधा भी रहेगा। ये देखिए ऐसे ही बंद करते हुए चले जाएंगे हमने। ये देखिए कितनी अच्छी सी स्मूथ सी लाइन आ रही है, हमारी चेन आ रही है। तो चलिए सभी फंदों को ऐसे ही बंद कर लेते हैं, फिर उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगी। ये देखिए सारे फंदों को हमने बंद कर लिया है और ये देखिए हमारा कान्हा जी की ड्रेस बनकर बिल्कुल तैयार हो गई है। अब इसकी सिर्फ हमने सिलाई करनी है। ये देखिए इसको हमने उल्टी साइड से ऐसे सिल देना है, दोनों पार्ट हमने उल्टे लेने हैं, उल्टी साइड से सिल देंगे। और ये मैंने कैप बना ली है, ये देखिए सिर्फ सीधी सीधी बनाई है। इसमें मैंने तीस फंदे लिए थे और बीस सिलाइयाँ बनाकर इसको मैंने उल्टा उल्टा बनाकर कंप्लीट कर लिया है। तो अब हमने देखिए इसको सिल लेना है।
इसको उल्टी तरफ़ से मैं ऐसे पकड़कर ऐसे सिल लूँगी। ये देखिए, सीधी सिलाइयाँ बस ऐसे मारनी है हमने एक साइड से। तो चलिए इसको सिल लेते हैं। दोनों पार्ट एक इकट्ठे पकड़ने हैं और इसको सिलते हुए चले जाना है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसको सिल लेते हैं और कैप को भी सिल के दिखाऊँगी मैं आपको। तो ये देखिए मैंने सिल लिया है और ये देखिए हमारी ड्रेस बन गई है। और इस तरफ़ से हम एक साइड से मैंने नहीं सिला है ताकि पहनाने में हमें दिक्कत ना हो, हमारे कान्हा जी को बिल्कुल कष्ट ना हो, इसलिए एक साइड से मैंने खोला हुआ है। अब ये देखिए कैप को हम कैसे सिलेंगे। ये हमने इसको उल्टी तरफ़ से पकड़ना है और ऐसे सिलाई लगा देनी है, ऐसे सिलाई लगा देंगे। तो ये देखिए सिलाई लगा दी है एक हमने। अब यहाँ पर देखिए जो चेन बनी हुई है, जैसे हमने बंद किया था ना, ये चेन बनी है, इसी चेन में हमने ये सिलाई को डालना है और इसको खींच लेना है। और जो गोल सी शेप हो जाती है हमारी कैप की, वो बन जाएगी इसमें। देखिए पहले हमने अच्छे से इसको इसमें डाल लेना है। ये देखिए इसी चेन में हमने इसको डालते चले जाना है नीडल को। सभी चेन में मैंने डाल दिया है। अब इसको हम खींच लेंगे। ये देखिए खींच लेंगे तो कैसे देखिए गोल सी शेप बन गई है। अच्छे से इसको नॉट लगा लेंगे। तो अब इसमें नॉट लगा लेते हैं और इसको कट कर लेते हैं। तो कि ये ड्रेस तैयार हो गई है हमारे कान्हा जी की। और ये देखिए जो हमारे स्टिकर्स हैं ये मैंने उस क्रोशी से बनाए हैं और इसको बनाना बहुत ही आसान है, क्रोशी से बन जाते हैं। और इसके ऊपर मैंने मोती चिपका दिए हैं। और ये देखिए कितनी ब्यूटीफुल ड्रेस हमारी तैयार हो गई है कान्हा जी की। और हम कान्हा जी को भी बनाकर दिखा देते हैं कि हमारी ड्रेस फिट आई है कि नहीं आई है। तो चलिए ड्रेस को पहना देते हैं।
तो ये देखिए, हमारी ड्रेस कितनी सुंदर लग रही है और हमारे कान्हा जी भी बहुत ही सुंदर लग रहे हैं ड्रेस को पहनकर। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो आपको पसंद आती है और बताने का तरीका अच्छा लगता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, थैंक यू.